दर्शकों नमस्कार। स्वस्थ शरीर के लिए जानकारियों की सौगात लेके आप सभी के सामने पुनः मुखातिब हैं कार्यक्रम आपका स्वास्थ्य के सजीव फोन इन कार्यक्रम में। मैं हूं आज कार्यक्रम में आपका दोस्त भी और होस्ट भी डॉक्टर स्वप्निल जैन। दर्शकों, कार्यक्रम आपका स्वास्थ्य में हम आपको लगातार दिन प्रतिदिन अलग अलग प्रकार की बीमारियों के बारे में जानकारी देते हैं और हम कोशिश करते हैं कि हमारे एक्सपर्ट द्वारा जो जानकारी आपको दी जाए उससे आप स्वस्थ रहें, उसे अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाएं। इसी श्रृंखला में खास बातचीत हम करने वाले हैं। आज हम बातचीत करने वाले हैं शिशु यानी बच्चों के स्वास्थ्य के बारे में, लेकिन तरीका थोड़ा सा अलग रहेगा। तरीका आज रहेगा कि आज हम प्राकृतिक तरीके से किस प्रकार से हम शिशु को स्वस्थ रख सकते हैं और कोशिश हो ऐसी हो कि उसको बचाव पे ज़्यादा हम ध्यान दें ताकि एक स्वस्थ बच्चा आगे बढ़ के बड़ा एक जागरूक नागरिक बने। इसी श्रृंखला में बातचीत करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में ऑलरेडी एक्सपर्ट जुड़ चुके हैं। आज हमारे साथ एक्सपर्ट मौजूद हैं डॉक्टर राकेश भार्गव सर। आप शिशु रोग विशेषज्ञ हैं और साथ ही साथ आप किरण फाउंडेशन में सचिव हैं, जो अंगदान, देहदान और स्वास्थ्य जागरूकता के कार्यक्रम में लगातार निरंतर प्रयास करती रहती है। सर, आपका कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
दर्शकों, आप जानते हैं कि हमारा आज का ये अंक सजीव फ़ोन इन होता है। दो नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पे लगातार डिस्प्ले होंगे। फ़ोन नंबर चाहें तो आप नोट कर लें। पहला नंबर है जो लैंडलाइन यूज़र्स के लिए ज़ीरो सेवन फाइव फाइव भोपाल का एसटीडी कोड लगाना ना भूलें, two double six double zero four nine. दूसरा टोल फ्री नंबर है one eight double zero two double three double zero four zero. ये दोनों फ़ोन लाइन शाम को साढ़े पाँच बजे तक खुली हुई है। पाँच बजे तक डॉक्टर राकेश भार्गव सर हमारे साथ जुड़े रहेंगे। उनसे आप शिशु रोग के बारे में कोई भी आपके मन में भ्रांति है, कोई समस्या है या फिर आप घरेलू उपचार के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो आप सीधे प्रश्न कर सकते हैं। सर, शुरू करते हैं। सर, चूँकि आप शिशु रोग विशेषज्ञ हैं तो लगातार बच्चे आपके पास आते होंगे।
जी सर।
बहुत सारी हम देखते हैं कि आजकल बच्चे लगातार बीमार भी रहते हैं। पैदा होने के बाद से उनकी दवाइयों का एक जो सिलसिला शुरू होता है वो थमने का नाम ही नहीं लेता। तो इसको आप किस प्रकार से देखते हैं और इसमें प्राकृतिक चिकित्सा का क्या महत्व है, इस बारे में थोड़ा सा बताएं।
देखिए सर, जैसे क्या होता है हमारे यहाँ जैसे ही डिलीवरी होती है, एक दिन का बच्चा, दो दिन का, तो हमारे यहाँ बच्चे की माँ को परहेज बहुत करते हैं, है ना, कि ठंडी चीज़ नहीं खाना। ठंडी चीज़ मतलब फल और सब्जियों को ऑलमोस्ट बंद कर देते हैं। वो खिचड़ी दलिया दिन में दो बार तीन बार खाना है। तो फल और सब्जी बंद करने से बच्चे को इम्यूनिटी नहीं मिलती। जैसे हम बार बार कोविड में सुनते थे कि हमें सबसे ज़्यादा शरीर को ताकत मिलती है, इम्यूनिटी बढ़ती है हमारी फल और सब्जियां खाने से, ताज़ी फल सब्जियाँ और मौसमी फल, एक और इम्पोर्टेंट जो वर्ड होता है मौसमी फल सब्जी। तो जो बच्चे, मैंने देखा है कि हमारी बात जिनको ये बात समझ में आती है माता पिता को कि सब कुछ खाना चाहिए, उन बच्चों, वो बच्चे बहुत कम, कंपेरेटिवली बहुत कम बीमार पड़ते हैं। और अदरवाइज़ हम जब बच्चे को छः महीने सात महीने की उम्र में देखते हैं तो सत्तर परसेंट बच्चे हमारे हिंदुस्तान में एनीमिक खून की कमी हो जाती है, इसलिए कि वो बच्चे की माँ को फल और सब्जी खाने नहीं देते।
बिल्कुल। अक्सर होता है दर्शकों की जब यही बात हमारे बुज़ुर्ग या दादा दादी बोलते हैं तो हम उसे उतना वज़न नहीं देते हैं उस बात का, क्योंकि आ, हमें लगता है कि अब ज़माना बदल गया है, अब इन्फेक्शंस नए नए आ गए। लेकिन जब एक शिशु रोग विशेषज्ञ स्क्रीन पर अगर ये बात बोल रहे हैं तो वाकई उसका बहुत महत्व है। तो प्राकृतिक तरीके से अगर हम बच्चे को बड़ा करेंगे और जैसा डॉक्टर राकेश सर ने बताया कि आप प्राकृतिक चीज़ें शुरू से ही जब माँ स्तनपान करा रही हो तभी से उसको दें तो बच्चा भी एक इम्यून इम्यूनिटी उसकी भी बढ़ती है। सर, जैसा आपने बताया कि पहले दिन से जब बच्चा शिशु जब बच्चा होता है उसके बाद से ही माता को बहुत सारे परहेज बता दिए जाते हैं, जो आजकल के समाज में हमने देखा पढ़े लिखे लोग भी उस चीज़ को फॉलो करते हैं। पता नहीं क्या उनके मन में रहता है, डॉक्टर के कहने के बाद भी वो दो महीने तीन महीने घर से बाहर नहीं जाना, ये सब चीज़ों का ध्यान रखते हैं। तो इससे जो शिशु उस पर क्या प्रभाव पड़ता है?
देखिए, इसमें मैं एक आपको उदाहरण देना चाहता हूँ। जैसे हमारा सरकार का एक कार्यक्रम है एक हज़ार दिन बच्चे के स्वास्थ्य के लिए। इसका ये मतलब होता है कि जिस दिन बच्चा पेट में आया तो वो नौ महीने मतलब 270 दिन, और उसके बाद बच्चा दो साल का होता है तब तक 730 दिन।
हम्म।
तो ऐसे ये एक हज़ार दिन का ये सरकार का एक कार्यक्रम है जिसमें सरकार आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सबको यही बताती है। उसमें भी इस किताब में यही लिखा हुआ है कि हमें जब बच्चा पेट में है तब भी हम अच्छा खान पान रखें, क्योंकि बच्चा जब पैदा होगा माँ के पेट से ही वो ताकत लेके आएगा तो वो उसकी इम्यूनिटी अच्छी होगी, तो वो वैसे भी बीमार नहीं पड़ेगा। इसलिए एक उस सरकारी कार्यक्रम में एक वर्ड होता है रेनबो, मतलब इंद्रधनुषी खाना होना चाहिए जिसमें सब कलर की हर चीज़ हो, करेला भी हो उसमें, लौकी भी हो या टमाटर हो, कद्दू हो, हर कलर का, सफ़ेद कलर की मूली हो, कोई भी चीज़ जो आपके, आपके क्षेत्र में जो पैदावार होती है, जो अच्छी क्वालिटी की और ताज़ी मिलती है, आप वो सब्जियां जब बच्चा पेट में आए उस दिन से आपको खाना है।
हम्म।
और डिलीवरी के बाद भी आपको जब बच्चा स्तनपान करता है उस समय भी आप ये खाना पीना सब कुछ नॉर्मल रखेंगे तो उससे ये फ़ायदा होता है। जैसे रिसर्च भी एक ये कहती है कि बच्चा जैसे आपने करेला खाया, बैंगन खाया या कोई भी फल खाया, तो वो बच्चे को उस दो साल में और बच्चा नौ महीने पेट में रहा तो उसका स्वाद बच्चे को जब पेट में होता है तो उसको पानी से माँ के पेट में उसको स्वाद मिलने लगता है, और जब बच्चा माँ का दूध पीता है तो हर फल और सब्जी का स्वाद धीरे धीरे बच्चे को लग पहले से आ जाता है।
हम्म। हम्म।
तो जब हम कोई नई चीज़ बच्चे को शुरू करते हैं तो वो ऐसा देखा गया कि वो नई चीज़ आसानी से ले लेता है अगर वो चीज़ माँ ने पहले से खाई हुई हो तो।
हम्म। बिल्कुल, लेकिन राकेश सर अक्सर ऐसा देखा गया है कि जैसे ऐसा माना जाता है कि माँ जब वो कोई भी ठंडी चीज़ खाती है या कोई भी ठंडा फल खाती है, पालक खा लिया तो बच्चे को हरे मोशन होने लगे तो उन्होंने कहा पालक खाना बंद कर दीजिए। तो ये कितना टेक्निकली है कि जो जो माता जो भोजन लेती है या दवाइयाँ लेती है वो बच्चों को उस पर कितना प्रभाव पड़ता है दूध के ज़रिए?
देखिए, ये तो एक भ्रांति है कि पालक खाने से हरे दस्त होते हैं। जैसे पीलिया हो गया तो अपन पीली चीज़ नहीं देते, हल्दी बंद कर देते हैं। जबकि अगर अपन आयुर्वेद में भी पूछें तो वो भी बोलते हैं कि अगर हल पीलिया है तो हल्दी ज़्यादा खानी चाहिए, कोई नुकसान नहीं है, वो तो ताकत बढ़ाती है।
हम्म। जी।
दूसरी चीज़ जैसे डॉक्टर साहब आपने बहुत अच्छा एक सवाल किया ठंडा, तो एक चीज़ समझ लें, ठंडे का मतलब क्या होता है।
हम्म।
फ्रिज का ठंडा ठंडा होता है, बाकी जैसे बोलते हैं हम अमरूद है या सीताफल है तो वो ठंडा होता है, तो ये बिल्कुल गलत बात है। जैसे मैं जब बच्चे के माता पिता को बोलता हूँ कि अमरूद खाना है तो बोलते हैं सर वो ठंडा होता है, तो मैं उसके दो तरीके बताता हूँ कि या तो उसको आप रख लीजिए, दो महीने बाद जब गर्मी आए तब खाइए। दूसरा तरीका आप उसको दो घंटे धूप में रख दीजिए तो शायद गर्म होकर फिर वो ठंडा नहीं रहेगा। कोई भी फल आप सोच के देखिए, वो तीन महीने चार महीने पेड़ पे लटकता है, गर्मी मिलती है तब तो पकता है वो, तो कभी कोई फल ठंडा नहीं होता।
जी।
हाँ, ये मैंने देखा है कि कई बार हम जैसे बोलते हैं फल सब खाएं, तो फिर माता पिता आके शिकायत करते हैं दो चार दिन बाद कि सर वो आपने कहा था खाया तो सर्दी हो गई।
हम्म।
उसके दो कारण होते हैं, एक तो वो आपने फल ला के फ्रिज में डैम करके रख दिया है ना, अंगूर संतरा, और दो दिन बाद जब निकाल के खाएंगे तो वो कितना ठंडा होगा।
जी।
तो कभी भी कोई फल सब्जी कोशिश करें हम फ्रिज में कभी ना रखें, क्योंकि आप जहाँ भी रहते हैं आजकल हर चीज़ हर जगह आपको पाँच सात मिनट के वॉकिंग डिस्टेंस पे हर चीज़ मिलती है।
जी। बिल्कुल।
दूसरा, मैं सिर्फ एक सलाह देता हूँ जब बच्चा छोटा होता है या माँ को स्तनपान कराती है कि फ्रिज का ठंडा ना लें, और दूसरा कोई खट्टा फल ना लें। जैसे संतरा मीठा है, आप चार संतरे खाइए कुछ नहीं होगा, लेकिन अंगूर या संतरा खट्टा है तो उससे जिसको एलर्जी है उनको, या दही जैसे बहुत अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर वो फ्रिज का रखा ठंडा खाया आपने और खटास है उसमें, दही में खट्टा है, तो बच्चों को बिल्कुल ना दें।
हम्म।
और ऐसे लोगों को जिनको एलर्जी है उनको खट्टा दही खाने से तुरंत खांसी होगी या गला खराब होगा।
जी। जी। हाँ, एक कॉलर है हमारे साथ, नंद स्वरूप मिश्रा जी हैं, बाराबंकी यूपी से। नंद स्वरूप जी अपना प्रश्न पूछ लें आप।
गर्भावस्था के दौरान जो है दौरान जो है आहार में कौन कौन सी चीज़ें होनी चाहिए? जब बच्चा पैदा हो जाता है तो छः महीना तो माता का दूध पीता है, इसके बाद जब उसकी उम्र बढ़ती छः से बारह होता है, बारह से चौदह चौबीस होता है, चौबीस के बाद जब होता है तो उसको उम्र के हिसाब से हमें कौन कौन सा आहार देना है?
जी।
जी, एज के अकॉर्डिंग जैसे स्तनपान छः महीने तो एक हम सब जानते हैं कि स्तनपान होना चाहिए छः महीने तक, उसमें कुछ भी ना दें।
जी जी।
इसके बाद से किस प्रकार से अगर हम साल दो साल के बच्चे की बात कर लें तो किस प्रकार से डेवलपमेंट होना चाहिए आहार को लेकर, क्या होना चाहिए?
देखिए, माँ का दूध तो हम डेढ़ साल तक अवश्य पिलाएं। ऐसा अपन बोलते हैं कि छः महीने तक सिर्फ माँ का दूध दें, लेकिन किसी कारणवश हमें ऐसा लगता है कि साढ़े तीन चार महीने का बच्चा है, वजन कम बढ़ रहा है या माँ का दूध कम आ रहा है, उस स्थिति में आमतौर पे क्या करते हैं कि दूध कम आ रहा है, माँ ऊपर का डिब्बे का दूध दे दिया, ऊपर का दूध दे दिया। तो हम कोशिश करें अगर बच्चा साढ़े तीन चार महीने का है तो ऊपर का दूध भी दे सकते हैं, लेकिन उस स्थिति में, में हम दाल का पानी, जिसमें आप लौकी डालें, कद्दू डालें, पालक डालें, कोई भी सब्जी जो घुल जाती है उसमें, वो जो नहीं घुलती सब्जी वो माँ खाए और बच्चे को दाल का पानी शुरू कर सकते हैं।
हम्म।
आप अनार का रस दे सकते हैं। और छः महीने के बाद तो हमें ऊपर से बच्चे को शुरू करना ही है।
हम्म।
तो 99% हमने ऐसा देखा है, सात महीने का बच्चा आप किसी भी माँ से पूछिए तो वो बोल देगी कि मैं ये बिस्किट खिलाती हूँ, ये सेरेलेक खिलाती हूँ और ऊपर का दूध देती हूँ।
हम्म।
ये तीनों चीज़ें बिल्कुल भी नहीं देना है।
हम्म।
दूध, सेरेलेक, बिस्किट, बाजार की डिब्बा बंद चीज़, वो कितनी भी अच्छी क्वालिटी की हो, वो मतलब अमृत भी हो तो भी नहीं देना है। हम कोशिश करें कि नेचुरल प्राकृतिक चीज़ें दें।
हम्म।
जैसे कार्यक्रम की शुरुआत में डॉक्टर साहब ने बोला था प्राकृतिक आहार से बचाव करें हम, तो आप नेचुरल चीज़ मतलब आप अनार का रस है, गाजर चुकंदर का रस दें उसको, जो भी मौसमी फल है उसकी सब्जियों का रस दें, फलों का रस दें, वो बच्चे के लिए ज़्यादा ताकतवर होता है। दूध के लिए दूध मना नहीं है, आप बच्चे को अवश्य दें, बहुत अच्छी चीज़ है। लेकिन दूध को देने के बहुत सारे तरीके हैं। जैसे मैं एक उदाहरण देता हूँ, लोग हंसते हैं कि जैसे मैं बोलता हूँ भगवान कृष्ण ने हमने कभी नहीं सुना दूध पिया, एक बार पिया था पूतना का, मक्खन खाया, है ना। तो वैसे ही आप दूध भी लें, लेकिन दूध को आप mango shake, chikoo shake, strawberry shake, जो मौसमी फल है उसका शेक लें। हमारे हिंदुस्तान में 25 तरह की खीर बनती है, वो लें आप, पनीर लें और छाछ मठा लें, वो बहुत अच्छा होता है पेट के लिए। बस जैसे मैंने अभी पहले बताया था, फ्रिज का ठंडा और खट्टा नहीं होना चाहिए छाछ मठा। और बच्चों को जैसे मौसम सर्दी का है, आप दही देना चाहें मना नहीं होता, बस कुनकुना करके छाछ मठा हल्का सा कुनकुना दें। जैसे दस्त होते हैं तो अमृत है दस्त के लिए, तो दही केला मैं लिख के देता हूँ पेशेंट्स को कि दही केला दिन में तीन बार लें, कुनकुना कर दें ताकि वो बच्चों को नुकसान नहीं हो।
हम्म। रसगुल्ला भी एक बहुत अच्छा बच्चों के लिए, बंगाली स्वीट।
हाँ हाँ बिल्कुल, हमारी मावे की मिठाई भी है।
जी।
जैसे बच्चा बड़ा हो गया तो आप उसको एक साल डेढ़ साल में आप उसको गाजर का हलवे का मौसम है, अपना मूंग का हलवा, तो प्राकृतिक चीज़ों की घर में बना के दें सारी चीज़ें।
जी। दे सकते हैं उसको। जी बिल्कुल। एक कॉलर है अशोक जी हैं जबलपुर से। स्वागत है अशोक जी आपका कार्यक्रम में, अपना प्रश्न पूछ लें आप।
जी, मैं इस डॉक्टर साहब से ये जानना चाहता हूँ सर कि अधिकतर देखा गया है छोटे बच्चे जो हैं उनको प्राकृतिक भोजन खिलाओ तो वो कम से कम खाते हैं और बाहर की जो चीज़ें हैं टॉफ़ी वगैरह अन्य कोई चीज़ें हैं जिसमें अक्सर जो कि स्वास्थ्य के लिए अच्छी नहीं रहती वो ज़्यादा मांगते हैं।
जी।
तो हम ये जानना चाहते हैं डॉक्टर साहब से कि प्राकृतिक तौर पर उनको कौन सा भोजन खिलाया जाना चाहिए जिससे कि वो हष्ट पुष्ट रहें, रोग ना हो, निरोग रहें, जिससे कि वो कोई गड़बड़ी ना हो पाए उनके और अच्छी पढ़ाई लिखाई कर सकें वो।
जी। जी सर, वो तो आप बता ही रहे हो, मैं इसमें थोड़ा सा ऐड ये चीज़ करता हूँ। जैसे आपने बोला बिस्किट नहीं खाना है, और ये ब्रेड नहीं खाना, इस तरह की बंद डब्बे वाली चीज़ें या जो मार्केट में बहुत इजीली अवेलेबल है, फास्ट फूड जिसको हम नाम देते हैं, जो तुरंत पक जाता है। लेकिन बच्चे खाना नहीं खाते, उनको वो चीज़ स्वादिष्ट लगती है। तो वो बड़ा एक एक अजीब सी स्थिति बनी हुई है आज के, अगर हम आज के वास्तविकता तो यही है। तो इसको आप किस प्रकार से हैंडल करते हैं सर?
देखिए सर, आपने बहुत अच्छा सवाल पूछा। बच्चा कभी ये तो नहीं कहता कि ये छिपकली है इसको पकड़ लो, कॉकरोच है घर में उसको पकड़ लो, मैं मेरे को खाना है। क्यों? क्योंकि हमने उसको सिखाया नहीं है, है ना।
हम्म।
कुत्ता बिल्ली तो पकड़ के नहीं खाता कोई। तो ये कुछ चिप्स, कुरकुरे, बिस्किट सिखाते हैं हमें, है ना। जैसे डेढ़ साल के बच्चे तो आप विश्वास मानिए सत्तर परसेंट बच्चों को माँ, पिता या दादा दादी उनको चिप्स कुरकुरे रोज खिला रहे हैं। तो ये सिखाया हमने है। आप बच्चों को जैसे कई बार होता है, मतलब सौ में से दो चार बच्चे जो चार पाँच साल का है उसको मैं जब टॉफ़ी ऑफर करता हूँ तो मना कर देता है, उसको मालूम ही नहीं है टॉफ़ी क्या होता है। तो अगर बच्चे को पता ही नहीं होगा कि ये टॉफ़ी क्या है, बिस्किट क्या है, तो वो क्यों खाएगा। तो आप बिल्कुल कोशिश करें कि हम घर में टॉफ़ी बिस्किट रखें ही ना। और आपके जो भी रिलेटिव आते हैं वो आइसक्रीम लेके और टॉफ़ी चॉकलेट ले लेके आते हैं, बड़ी बड़ी चॉकलेट, तो उनसे आप बोलें कि हमें चना मूंगफली ला के दें, काजू बादाम ला के दें, बच्चे को फल ला के दें।
<laughs> वो हम खा लेते हैं। हाँ।
तो बच्चे को आप आदत उसी की डालिए। आप समझ गए ना मेरी बात?
जी जी।
जो हम सिखा रहे हैं बच्चा वही सीख रहा है।
जी, कठिन रास्ता कठिन है क्योंकि आजकल गिफ्ट का जो दौर चला है, आपके घर में टॉफ़ीज़ होना बहुत आम बात है और बच्चे को अगर कोई आ रहा है मिलने तो वो टॉफ़ी लेके आता है। लेकिन वाकई ये जो नेचुरल चीज़ें हैं, चाहे वो खीर हो, रबड़ी हो या मावे की कोई चीज़ हो, दूध के आइटम्स हो, दूध की टॉफ़ी हो, वो एक तरह से एक तरह से विलुप्त होती जा रही है। मान लीजिए हमारे भोजन में भी, हमारे समाज में भी। तो इसके लिए हमें ज़रूर एक शुरुआत करनी पड़ेगी और बिल्कुल हम हम ही इसकी शुरुआत कर लेंगे तो हो सकता है बच्चों को इसकी ज़रूरत ही ना पड़े, उसको उस चीज़ की एहसास ही ना हो कि इसकी कमी हो रही है। तो बहुत सारे माँ बाप हैं सर आज भी जो वाकई बच्चों को बिल्कुल नहीं खाने देते और उनके बच्चों को उतनी ज़्यादा उस चीज़ की लत भी नहीं पड़ी है।
बिल्कुल
सर एक चीज़ और है कि जिस प्रकार से अभी मौसम चल रहा है, लगातार लोग आ, सर्दी ज़ुकाम, बच्चों में स्कूल्स में देखिए बच्चे लगातार छुट्टी कर रहे हैं, बहुत सारे फ्लूज़, वायरसेस, और कोविड के बाद से हमने देखा है कि बच्चे बहुत समय तक घर के अंदर रहे और फिर अब एक्सपोज हुए तो उनका इम्यून सिस्टम उतना स्ट्रांग नहीं बन पाया था, बहुत सारे वायरसेस से वो एक्सपोज हो रहा है। तो इसमें भी क्या एंटीबायोटिक और एंटी एलर्जिक ड्रग्स के अलावा भी आप कुछ प्राकृतिक समाधान बताते हैं?
जी। देखिए, कोई भी वायरल हो, आप एक उदाहरण समझिए। जैसे स्कूल की छुट्टी होती है, पचास बच्चे हैं मान लीजिए, तो वो जब घर जाते हैं, बारिश हो रही है, भीग गए, तो उस पचास में से सिर्फ बीस बच्चे बीमार होते हैं और उसमें से भी सिर्फ पाँच बच्चों को दवा की ज़रूरत होती है और दो बच्चों को ऐसा होता है कि उनको समय ठीक होने में ज़्यादा लगा, दस दिन लग गए।
हम्म। हम्म।
क्यों? जिसकी इम्यूनिटी जितनी कमज़ोर होती है ना, उसको उतना ज़्यादा समय लगता है ठीक होने में। जिसकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है उसको बारिश में नहाने से कुछ नहीं होगा, और जिनको हल्का फुल्का दो चार दिन सर्दी खांसी हुई, चार पाँच दिन में ठीक हो गई, उनकी इम्यूनिटी भी अच्छी है। एक और इसमें मैंने जैसे आपने पूछा उससे मुझे एक बात याद आ गई। जैसे तीन चार दिन की भी छुट्टी होती है तो स्कूल वाले डॉक्टर का सर्टिफिकेट मांगते हैं, तो उनसे मेरा निवेदन है कि वो डॉक्टर के पर्चे से काम चला लें। तीन चार दिन की छुट्टी के लिए सर्टिफिकेट ना मंगा करें, बच्चे परेशान होते हैं पेरेंट्स। और जिनको भी सर्दी खांसी है उन बच्चों को कम से कम तीन दिन तो स्कूल बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, क्योंकि वो बाकी बच्चों को भी अपने दोस्तों को बीमार करेंगे। तो उनको इम्यूनिटी बढ़ाने का, जैसे हमने पहले बात की, खिलाई पिलाई अच्छी करें और कोशिश करें कि हम सिर्फ उनको एक पैरासीटामोल बुखार की दवा दें, गर्म पानी की भाप दे दें अगर बच्चा बड़ा है।
हम्म।
और घर में आप उनको कुनकुना कुछ भी खिला पिलाते रहें। जैसे एक आम शिकायत होती है सर्दी खांसी में कि बच्चा कुछ खाता नहीं है, आप उसको तीन दिन कुछ मत खिलाइए चलेगा, लेकिन कुछ पिलाते रहिए। टमाटर का सूप है कुनकुना, वेजिटेबल सूप है या फलों का रस है तो उसको भी हल्का सा कुनकुना नवाया सा करके पिला दें आप।
हम्म।
और कुछ नहीं बच्चा पी रहा है, आप नींबू को शरबत घर में बना के पिला दें, जैसे ओ आर एस बना के पिलाते हैं हम, उसको भी कुनकुना कर दें ताकि बच्चों को नुकसान भी ना हो।
हम्म। हम्म।
कुनकुनी चीज़ पीने से बच्चों को सर्दी खांसी में जल्दी आराम होता है।
बिल्कुल, पैरासीटामोल आप यूज़ कर लें अगर बच्चे को बुखार है। दो तीन दिन आप घर में बच्चे को देख सकते हैं और इससे क्या होगा, उनका इम्यून सिस्टम भी थोड़ा स्ट्रांग होगा, शरीर एक लड़ने की क्षमता उसमें पैदा होगी। और इसके बाद भी आपको लगता है कि लगातार तकलीफ़ है, फिर तो आपको शिशु रोग विशेषज्ञ से मिलना ही है। फिर वो जो भी ट्रीटमेंट दें उसे आप बिल्कुल ईमानदारी से उसको भी आप पूरा करें, लेकिन एकदम से घबराकर बहुत रश करने की ज़रूरत नहीं है, जैसा डॉक्टर बता रहे हैं। अ, सर, अ, आज का जो माहौल है उसमें यूजुअली एक या दो बच्चे हैं हर फैमिली में, और ये जो इस एज ग्रुप के जो लोग हैं जिनका अभी छः महीने आठ महीने के बच्चे हैं वो जल्दी घबरा जाते हैं। पहले के लोग उतने घबराते नहीं थे। तो क्या ये न्यूक्लियर फैमिली के कारण वो उस चीज़ में लोग तुरंत रश करके डॉक्टर के पास जा रहे हैं? अब डॉक्टर के पास जाएंगे वो तो कुछ ना कुछ तो लिखेंगे ही, तो क्या ये इस तरह का कुछ वहाँ पर दिक्कत आ रही है?
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा कि आजकल दादा दादी और जॉइंट फैमिली नहीं है, तो उससे बच्चों को दिक्कत तो है न्यूक्लियर फैमिली होने से। जैसे आप, जैसे सर ने पूछा छः सात आठ महीने नौ महीने का बच्चा है या दो महीने का हो, उसको 102 डिग्री बुखार है और हल्का कोल्ड है या नाक बह रही है, जो भी हो, बुखार उतरने के बाद एक तो पैरासीटामोल आप दें, बिना पूछे भी दे सकते हैं, बस उसका डोज प्रॉपर होना चाहिए, अगर कम देंगे तो फ़ायदा नहीं करेगी।
हम्म, हम्म,
बुखार उतरने के बाद अगर बच्चा खेल रहा है, इसका मतलब उसको बीमारी वो तेज नहीं है।
हम्म, करेक्ट।
कई बच्चों को मैंने देखा है एक सौ दो तीन बुखार है, बोले सर जैसे ही बुखार उतरता है बच्चा खेलने लगता है, इसका मतलब बिल्कुल घबराने की बात नहीं है।
हम्म,
लेकिन बच्चे को बुखार अगर सौ डिग्री है, हल्का बुखार है और बच्चा सुस्त है, डल है, खा पी नहीं रहा, तो वो चिंता की बात है।
हम्म,
बच्चों में एक हमेशा याद रखें, बहुत ज़रूरी पॉइंट है कि ये अगर बच्चा खेल कूद रहा है इसका मतलब उसके शरीर में बीमारी तेज नहीं है, भले ही बुखार हो या ना हो।
तेज हो तो भी। और अगर बच्चा खेल नहीं रहा है, सुस्त है, डले, भले ही बुखार तेज ना हो या खांसी भी ज़्यादा ना हो, कोई भी बीमारी ज़्यादा नहीं है, लेकिन सुस्त रहना बच्चे का अच्छा लक्षण नहीं होता है।
जी सर, इसलिए अक्सर ऐसा गया कि जब शिशु रोग से मिलते हैं तो वो बोलते हैं आपका बच्चा दिन भर में दो चार घंटे खेला क्या? तो अगर हम बोलते हैं कि हाँ वो खेला है तो फिर वो बोलते हैं नहीं कोई बात नहीं, ये कोई जल्दी कवर हो जाएगा।
बिल्कुल सही।
तो वाकई ये छोटी छोटी ये जो पॉइंट्स है जो डॉक्टर राकेश सर हमें बता रहे हैं, ये हम बिल्कुल आम आम जीवन में से देखते हैं कि बच्चा जब बीमार पड़ता है और दिन भर सुस्त पड़ा हुआ है तो ये वाकई गंभीर विषय है। इसमें आप ज़रूर चिकित्सक से संपर्क करें, चाहे वो फीवर कम हो, लेकिन अगर फीवर हाई ग्रेड और उतरने के बाद बच्चा खेलने लगा है, वो बच्चा बिल्कुल जैसे फीवर उतरता है बिल्कुल मस्त मौला हो जाता है, तो ये कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप दो तीन दिन घर पे वेट भी कर सकते हैं। सर जैसे हमने देखा है कि अक्सर उल्टी दस्त, ये एक अगर हम पूरा आंकड़ा निकालें भारत का तो उल्टी दस्त से बच्चों में होने वाली जो दिक्कतें हैं या जो हॉस्पिटलाइजेशन होते हैं वो बहुत ज़्यादा रेशो है। तो उल्टी दस्त होना कब गंभीर है और उसमें फिर क्या प्राकृतिक हम उपाय कर सकते हैं ताकि हमें उसके लिए भी हॉस्पिटलाइज ना होना पड़े या हेवी एंटीबायोटिक्स नहीं खानी पड़े?
देखिए, दस्त से ज़्यादा ख़राब होता है उल्टी करना, इसलिए कि जब बच्चा उल्टी करेगा तो वो दवाई भी नहीं खा पाएगा, तो उसकी तो बीमारी बिगड़ना है। तो ये एक बात और हमेशा याद रखें, बच्चे ने एक बार उल्टी की, अगर दूसरी बार उल्टी करता है तो आप तुरंत जाके मेडिकल स्टोर से भले ही दवाई ले लें, अगर आप डॉक्टर के पास नहीं जा पा रहे तो तुरंत दवाई दें। एक बार दवाई दी फिर से उल्टी कर दी, या दोबारा दवाई दी फिर भी अगर उल्टी कर रहा है तो तुरंत आप आसपास स्वास्थ्य केंद्र में जाके तुरंत बच्चे को इंजेक्शन लगाएं, क्योंकि जब ज़्यादा उल्टी हो जाती है तो फिर उसको दवा इंजेक्शन काम नहीं करती और फिर उसको ग्लूकोज लगाना पड़ता है। तो ये तो हो गया उल्टी के लिए।
जी।
दस्त के लिए जैसे मैंने पहले बोला था, हम बच्चे को खाने का टेंशन नहीं लें, उसको आप ओ आर एस, नारियल पानी, छाछ मठा कुछ भी घर में पिलाते रहें। दस्त में नब्बे परसेंट इलाज ओ आर एस, नारियल पानी, छाछ मठा ही होता है। केला खिला दें साथ में आप, या जो बच्चे को पसंद हो कोई भी सूप वगैरह।
हम्म।
और अगर बच्चा ऐसा लगता है बाथरूम कम कर रहा है, सुस्त हो रहा है, तो तुरंत डॉक्टर के पास जाएं।
हम्म।
जैसे छोटे बच्चों में ऐसा होता है, एक महीने दो महीने के बच्चे आठ दस बार लेटरिन करना, पॉटी करना, उनको ये सामान्य बात है, आठ दस बारह बार भी लेटरिन करना नॉर्मल है।
हम्म।
बस आपको ये नज़र रखनी है, अगर बहुत पानी जैसा दस्त तो नहीं है, और बच्चा अगर हर दो तीन घंटे में अच्छे से खुल के बाथरूम कर रहा है, इसका मतलब उसको जो दस्त है भले ही दस बार हो, उससे पानी की कमी उसको नहीं हो रही है और बच्चा खेल रहा है, एक्टिव है, तो बिल्कुल चिंता की बात नहीं, ओ आर एस नारियल पानी देते रहें।
हम्म। सर जैसे आपने बोला कि शरीर में पानी की कमी एक गंभीर एक लक्षण है जिसमें आप फिर वेट नहीं करें घर पे, तो एक तो यूरिन आपने बोला कि उसको हम देख सकते हैं अगर दो तीन घंटे में जा रहा है माने पानी की कमी नहीं है। इसके अलावा भी कोई ऐसा फीचर है जो वाकई अलार्मिंग है? क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जब बच्चा उल्टी दस्त करता है और माइल्ड फीवर होता है तो वो कुछ मुंह में लेता ही नहीं है, मतलब पानी भी थूक देता है, तो वो बड़ा दिक्कत है। फिर सामने वाले को लगता है ड्रिप लगा लो, कम से कम ड्रिप से ले ले। तो ये और कोई ऐसा लक्षण है कि नहीं इसमें अब गंभीरता से इसे लेना चाहिए?
देखिए, जैसे बाथरूम दो तीन घंटे में एक बार करना, खुल के बाथरूम होना चाहिए, थोड़ी थोड़ी करेगा तो वो पानी की कमी का लक्षण है।
हम्म।
दूसरा, आप ये कंडीशन, जैसे डॉक्टर साहब आपने बोला कि बच्चा कुछ लेता नहीं है, ये कंडीशन तब आती है जब हम उसको बदल चीज़ बदल के ऑफर नहीं करेंगे। आप जैसे ओ आर एस रेडीमेड जो मार्केट में आते हैं, वो बच्चा अच्छा स्वाद अच्छा नहीं होता, पीना नहीं चाहते।
हम्म। हम्म।
आजकल रेडीमेड फ्रूटी की तरह आने लगे हैं, रेडीमेड पैकिंग, उनका स्वाद थोड़ा अच्छा होता है। अब ओ आर एस के बजाय घर में आपके जो भी पीने को है, आप दाल का पानी, चावल का पानी, उसमें तो चुटकी भर नमक, दो चम्मच शक्कर डाल के एक गिलास में रख दें, वो पिलाते रहें बदल बदल के उसको। कोई भी चीज़ हो घर में पीने की, कुछ भी, जैसे नारियल पानी, छाछ, मठाई और सूप वगैरह, कुछ भी आप थोड़ा थोड़ा उसको पिलाते रहें।
हम्म।
भले ही बच्चा दो दो चार चार चम्मच भी पिएगा तो थोड़ी थोड़ी देर में तो उसको थोड़ा सा एनर्जी मिलती रहेगी। और जो खराब लक्षण होते हैं कि बच्चा सुस्त हो गया या बिल्कुल ही नहीं पी रहा है, बाथरूम नहीं कर रहा है और ज़्यादा सुस्त हो, तो फिर आप ज़रूर अवश्य डॉक्टर के पास तुरंत जाएं।
हम्म।
और जैसे सर्दी वाले दस्त होते हैं या जो कफ कोल्ड होता है, उसमें जिन बच्चों को ज़्यादा कफ कोल्ड हो उनको बचाव के तौर पे हम वैक्सीन भी आती है फ्लू की, जो लगाने से बच्चों को फ़ायदा होता है, छोटे बच्चों के लिए।
हम्म। जी हाँ डॉक्टर राकेश सर, वैसे तो काफ़ी कुछ भ्रांतियाँ आपने कवर की, इसके अलावा भी कोई ऐसी भ्रांतियाँ हों जो आपको लग रहा है कि जो आप डे टू डे लाइफ में आप पेशेंट्स आपके पास आते हैं, अगर वो संक्षिप्त में बता दें, हमारे पास एक मिनट शेष है, तो उसमें संक्षिप्त में अगर आप वो भ्रांतियाँ बता दें हमारे दर्शकों को।
जी जी। देखिए, छोटे बच्चे को जैसे हम डरते हैं कोई भी चीज़ खाने पीने को देने के, जैसे उसके बारे में हमने पहले भी बोला, एक माता पिता स्वयं भी उसके सामने फ्रूट्स, फल, सभी तरह के फल सब्जी खाएं, दादा दादी जो भी घर में हो, हमेशा उसके सामने खाएंगे आप तो बच्चा खुद प्रेरित होगा और वो खुद भी खाएगा।
हम्म।
तो जैसे हम एक बात बोलते हैं, बच्चे अनुकरण से सीखते हैं, तो आप जो उसको दिखाएंगे, आप अगर जंक फूड खाने के शौकीन हो तो बच्चे से छुपा के खाएं, ताकि हम उसको जब तक हो सके बचा के रखें। बच्चा बड़ा होगा तो अपने आप चिप्स कुरकुरे और केक पेस्ट्री खाएगा ही खाएगा, तो जब तक बचा सकते हैं बचा।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल डॉक्टर राकेश भार्गव सर, बिल्कुल आपने जो प्राकृतिक जानकारियाँ दी है और विश्वास, हमें विश्वास है कि हमारे दर्शकों को इससे अवश्य फ़ायदा मिलेगा, वो अपनी जीवन शैली में इसे जोड़ेंगे। आप हमारे स्टूडियो में आए, इसके लिए आपका धन्यवाद। Thank you sir.
Sir नमस्कार।
तो दर्शकों, आपने देखा कि अगर सही समय पे सही हमें सलाह मिलती है, चाहे वो प्राकृतिक रूप में क्यों ना हो, वो हमें बहुत फ़ायदा करती है। और इम्यून सिस्टम हमारे हाथ में है कि हमें उसे कैसे बढ़ाना है, उसमें प्राकृतिक चीज़ों का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। एक नेक्स्ट सेगमेंट में हम जल्दी आपसे मुलाकात करेंगे और नए विषय पर चर्चा करेंगे। आप कहीं मत जाइएगा, देखते रहिए कार्यक्रम आपका स्वास्थ्य।
वन्दे मातरम् वन्दे मातरम् सुजलां सुफलां मलयज शीतलां शस्यश्यामलां मातरं वन्दे मातरम् वन्दे मातरम्। शुभ्रज्योत्स्ना पुलकितयामिनी फुल्लकुसुमित द्रुमदलशोभिनी सुहासिनीं सुमधुरभाषिणीं सुखदां वरदां मातरं वन्दे मातरम् वन्दे मातरम्।
पुनः आप सभी का स्वागत है कार्यक्रम आपका स्वास्थ्य में, और हम सेकंड सेगमेंट में बातचीत करने वाले हैं नेत्र रोगों के बारे में। और इस विषय पर बातचीत करने के लिए डॉक्टर मनबीर सिंह हमारे साथ स्टूडियो में ऑलरेडी मौजूद है। हाँ, डॉक्टर मनबीर सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है कार्यक्रम में।
थैंक यू, थैंक यू, नमस्ते।
हाँ, आपको मैंने पहले भी बताया कि आप हमारे साथ साढ़े पाँच बजे तक जुड़े रहेंगे, फ़ोन लाइंस शुरू रहेंगी। आँखों से संबंधित आपके मन में कोई भ्रांतियाँ हैं, कोई प्रश्न है, चाहे वो मोतियाबिंद की बात हो या कांचबिंद की बात हो, या अभी जो एक प्रकार से फ्लू टाइप का फैल रहा है जिसमें हम देखते हैं कि कंजक्टिवाइटिस आ रही है, आंखें लाल हो रही हैं, उसके बारे में, ड्राई आइज़ के बारे में आपके मन में कोई प्रश्न है, और आई ड्रॉप कौन सा हम नेचुरली यूज़ कर सकते हैं, वो सब विषय पर आज हम बातचीत करने वाले हैं। एक जनरल बात हम आंखों के बारे में बात करेंगे, किस प्रकार से उसे हम स्वस्थ रख सकते हैं। और फ़ोन लाइन आपके सामने, नंबर्स आपके सामने टीवी स्क्रीन पे आ रहे हैं, आप मनबीर सर से डायरेक्ट बातचीत भी कर सकते हैं। सर शुरुआत करते हैं। सर सबसे पहले तो मैं जानना चाहूँगा, ये जो मौसम है उसमें जो लगातार उतार चढ़ाव है, आज बहुत ठंडा है, कल बहुत गर्म है, उसमें हम देख रहे हैं कि आँखों में भी इसकी तकलीफ़ आ रही है, तो किस प्रकार के पेशेंट्स आपके पास अभी रूटीन में आ रहे हैं?
जी। जी। जी, मौसम बदलने में अभी देखा गया है कि सर्दी ज़ुकाम, वायरल फ़ीवर के भी केसेस आ रहे हैं। तो इसके साथ जिनको वायरल फ़ीवर, कोल्ड होता है, उनको आँख में भी कंजंक्टिवाइटिस या जैसा आपने बोला आई फ्लू, आँखों में लाली, खुजली, पानी, इस प्रकार के पेशेंट्स बढ़ जाते हैं। जैसे ही अभी गर्मी बढ़ेगी, बच्चों में स्पेशली एलर्जी की समस्या बढ़ जाती है। तो ये सीज़नल कुछ प्रॉब्लम्स रहती हैं, एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस वगैरह, जो अभी हम केसेस देखते हैं।
जी सर, अभी बीच में एक दौर चला था जब तकरीबन सभी को कंजक्टिवाइटिस हुआ था, अ, लेकिन अभी ऐसा होता है कि जब इस तरह का कोई एपिडेमिक आता है तो बहुत समय तक कोई बीमारी पलट कर नहीं आती, लेकिन अभी ट्रेंड बिल्कुल चेंज हो गया है, अभी वापस कंजक्टिवाइटिस के कुछ पेशेंट्स आने लगे।
जी। जी।
तो कहाँ कहीं कहीं क्या पेशेंट्स द्वारा गलती की जा रही है या फिर लोगों का इम्यून सिस्टम ही वीक है?
दोनों ही दोनों ही चीज़ें हैं। एक्चुअली ऐसा नहीं है कि अभी हमारी आँख में कंजंक्टिवाइटिस हुआ तो इम्यूनिटी डेवलप हो जाएगी। अगर फिर हम उस पैथोजन से संक्रमित होते हैं तो फिर से ये हमें इन्फेक्शन लग सकता है, चाहे वो वायरल हो चाहे बैक्टीरियल हो। और इसी के साथ ही मैं आपके माध्यम से दर्शकों को ये संदेश देना चाहूँगा कि हम इससे दो तरीक़ों से बच सकते हैं। सबसे पहला है हाथों की सफाई, नियमित रूप से अपने हाथ धोते रहें। और दूसरा, अगर आपके घर में किसी को कंजंक्टिवाइटिस है तो उसकी चीज़ें ना छुएं और अपनी आँखों को टच अवॉइड करें। तो ये दो प्रिकॉशंस लेने से आप इससे काफ़ी हद तक बचे रहेंगे।
जी, लेकिन सर इस बच्चे स्कूल्स भी जा रहे हैं, अभी एग्ज़ाम टाइम है तो आप उनका लीव पर भी नहीं भेज सकते उन्हें, तो ऐसे में क्या सैनिटाइज़र जो अब एक समय कोविड के समय हम लोगों ने बहुत यूज़ किया था, हम उसे भूल चुके हैं, तो क्या वापस उस तरह से हम आना चाहिए?
जी। जी। जी।
अगर हम आँखों के इन्फेक्शन की बात करें उससे कुछ फ़ायदा मिलेगा?
जी जी, सभी प्रकार के इन्फेक्शंस में हैंड हाइजीन बहुत ज़रूरी है। तो हैंड सैनिटाइज़र कोविड टाइम जैसा आपने बताया, तो उनको रेगुलर यूज़ में भी हम रखेंगे तो हम काफ़ी हद तक बच सकते हैं।
बिल्कुल। सर, जैसे हम देख रहे हैं कि स्क्रीन टाइम लोगों का बहुत बढ़ गया है, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो ऑफिशियल कॉरपोरेट वाले काम करने वाले हों या जो वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो स्क्रीन टाइम बहुत ज़्यादा बढ़ गया।
जी।
उसमें एक एक अजीब प्रकार की आंखों में जलन, चुभन, शाम तक एक थक, थकान फील करने लगते हैं।
जी।
तो वो क्या बीमारी के संकेत हैं और उसके लिए आप क्या मेडिसिन एडवाइस करते हैं जो वो रूटीन में ले सकते हैं?
जी, इसे कंप्यूटर विजन सिंड्रोम या ड्राई आई डिजीज़ कहते हैं और ये ऑलमोस्ट मैं कहूँगा एक यूनिवर्सल फिनोमिनन हो गया। हर किसी को आँख में थोड़ी ड्राइनेस तो रहती है। तो इसके लिए जो चीज़ें आप फॉलो कर सकते हैं वो ये है, एक ट्वेंटी ट्वेंटी रूल अपनाएं कि हर 20 मिनट के स्क्रीन टाइम के बाद 20 सेकंड के लिए अपनी आंखों को रेस्ट दें। रेस्ट आप दो तरीके से देख सक दे सकते हैं, एक तो 20 सेकंड्स के लिए आंखें बंद कर लें या फिर 20 सेकंड्स के लिए कोई 20 फीट अवे कोई ऑब्जेक्ट है उससे, तो आपके आँखों के मसल्स भी रिलैक्स हो जाएंगे, स्ट्रेन कम लगेगा। दूसरा, ओवर द काउंटर लुब्रिकेंट या आर्टिफिशियल टीयर आई ड्रॉप्स आती हैं, जो कि सब मार्केट में इजीली अवेलेबल होती हैं, इनके कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होते।
अच्छा।
तो अच्छी कंपनी की लुब्रिकेटिंग टीयर ड्रॉप्स जो हमारे आँखों के आंसू हैं उनको रिप्लेनिश कर देती हैं, तो इससे ड्राइनेस की समस्या काफ़ी हद तक हल हो सकती है।
जी सर, ऐसे में अगर अक्सर हमने देखा है कि जो लोग ओवर द काउंटर जाके वो टीयर ड्रॉप लेते हैं, तो क्या कब कब तक उसको यूज़ करना है?
जी।
ऐसा नहीं हो कि हमारा जो नेचुरल टीयर्स बनने का फॉर्मेशन है उस पर कुछ इफेक्ट आए? ऐसा लॉन्ग टर्म अगर हम यूज़ करें तो उसका साइड इफेक्ट हो सकते हैं क्या?
नहीं, लॉन्ग टर्म में भी कोई इसका साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये बेसिकली एक सब्सटीट्यूट कर देता है, क्योंकि हमारी आंखों के टीयर फिल्म हम स्क्रीन में देखते रहते हैं तो हम पलकें कम झपकाते हैं, तो एक तरीके से वो आंखों के जो नेचुरल टीयर्स हैं वो इवेपोरेट या जल्दी हवा में उड़ जाते हैं, तो उनको रिप्लेस करने के लिए ये एज अ सब्सटीट्यूट आप यूज़ कर सकते हैं और इससे कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं।
हम्म।
बिल्कुल, अगर आपको लग रहा है कि शाम तक आपको थकान महसूस हो रही है, आंखों में एक जलन, चुभन, रेडनेस आ रही है, तो हो सकता है कि आपको ड्राई आइज़ हो, माने कि आंसू उतने नहीं बन रहे जितनी उसको ज़रूरत है, या बन रहे हैं तो आप उतनी जल्दी वो एब्जॉर्ब नहीं हो पा रहे हैं और वो उड़ जाते हैं। तो ऐसे में टीयर ड्रॉप्स आप यूज़ कर सकते हैं, जैसे डॉक्टर मनवीर सर ने बताया कि उसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, लॉन्ग टर्म भी यूज़ कर सकते हैं और मार्केट में वो ईजिली अवेलेबल है। सर, जैसे कि टीयर ड्रॉप तो खैर मार्केट से मिल जाएगा, लोग बाकी आई ड्रॉप्स भी लेने लगे हैं और जब से कंजक्टिवाइटिस के बाद तो वो डॉक्टर को ना दिखा के वही पुराने पर्चे की उसमें कुछ स्टेरॉइडल आई ड्रॉप्स भी रहती हैं, तो वो कितनी हानिकारक हो सकती है बिना सलाह के लेने?
जी। जी, जी। वो वो एक बहुत ही गलत प्रक्रिया है, वो अवॉइड करना चाहिए क्योंकि ओवर द काउंटर अगर हम कई बार ऐसी ड्रॉप्स डाल लें तो वो फ़ायदे की जगह नुकसान भी कर देती हैं। और हमारे पास कई अनफॉर्चुनेटली ऐसे मरीज़ आते हैं जो एलर्जी के लिए उनके डॉक्टर ने उनको कुछ 15-20 दिन महीने भर के लिए स्टेरॉयड ड्रॉप्स डालने को बोला, उससे उन्हें आराम आ गया, लेकिन वो इसे महीनों सालों तक लगातार डालते रहे और उन बच्चों को मोतियाबिंद, कांचबिंद हो गया और उनकी नज़र भी चली गई।
हम्म, बिल्कुल
तो इससे हमें बच के रहना चाहिए।
बिल्कुल, आप एक बार ज़रूर सुनिश्चित कर लें कि आप जो भी आई ड्रॉप यूज़ कर रहे हैं उसमें स्टेरॉइड नहीं होना चाहिए। ये आपको फ़ायदा ज़रूर जल्दी कर सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में ये वाकई बहुत नुकसानदायक होता है। आ, सर, आ, जैसे मोतियाबिंद की आपने बात की, मोतियाबिंद के ही पेशेंट्स आते हैं, तो उसको मैं संक्षिप्त में लेना चाहूँगा कि मोतियाबिंद में अक्सर क्या वो समय होता है कि जब आप उसको ऑपरेशन कराएं? यूजुअली या तो बहुत जल्दी व्यक्ति पहुंच जाता है या फिर इतने लेट पहुंचता है कि वो मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद भी उसको उतना अच्छा फ़ायदा रिजल्ट्स नहीं मिलते हैं। तो उसके कुछ ऐसे सिम्टम, लक्षण कि अब आप जाके तुरंत इसको करा लें।
जी, तो जो टाइमिंग ऑफ सर्जरी है वो पहले ज़माने में जब मैनुअल ऑपरेशन होते थे, बड़े चीरे वाला जिसमें टाँके लगते थे, तो ये कंसेप्ट था कि आप मोतियाबिंद को पकने दें, जब वो एडवांस हो जाए तब उसको कराएं। लेकिन अब जो हमारी एडवांस टेक्नोलॉजी और जो हम लेज़र या फेको पद्धति से जो ऑपरेशन करते हैं, जिसमें कि टाँके रहित और बहुत ही बारीक चीरे से होता है, उसमें सही समय डिपेंड करता है पेशेंट की विजुअल नीड्स कैसी हैं।
हम्म।
अगर किसी मरीज़ को अपनी दिनचर्या में डेली एक्टिविटीज़ जैसे गाड़ी चलाना, टीवी देखना, लिखा पढ़ी के काम में किसी भी प्रकार की दिक्कत हो रही है और उसे मोतियाबिंद है, तो वो उस समय उसका ऑपरेशन करवा सकता है।
बिल्कुल सर, जैसे आपने बोला फेको टेक्निक से हो रहा है, तो उसमें कितना समय लगता है और इसमें क्या एक समय बाद फिर वापस पाँच सात साल बाद वो लेंस चेंज कराने की ज़रूरत पड़ती है कि नहीं, ये लाइफ टाइम हो जाता है फिर?
जी। नहीं, कैटरेक्ट ऑपरेशन लाइफ में दो ही बार होता है क्योंकि दो आंखें हैं तो दो बार होगा।
हम्म।
और फेको सर्जरी में सर्जन टू सर्जन वेरी करता है, बट मोस्टली 10 से 20 मिनट के अंदर ही ऑपरेशन हो जाता है। और काफ़ी लोग तो आजकल जैसे हम लोग भी बिना इंजेक्शन बिना पट्टी के ही ऑपरेशन कर देते हैं अगर मरीज़ कोऑपरेट करे तो। इसका रिकवरी टाइम भी बहुत फास्ट है, पेशेंट अगले ही दिन से अपना रेगुलर रूटीन वर्क चालू कर सकता है।
बिल्कुल, बहुत सारे बदलाव अगर हम बातें यहाँ पे करें कि एडवांसमेंट अगर आया है तो आई सर्जरीज़ में शल्य चिकित्सा जिसमें कि आँखों की जुड़ी शल्य चिकित्सा है उसमें बहुत तेज़ी से बदलाव आया है। अक्सर हम ही जब साल भर बाद जाके आँखें चेक कराने जाते हैं तो हमें एक नई मशीन दिखती है। तो इस बदलाव का फ़ायदा पेशेंट को ज़रूर मिल रहा है। और कैटरेक्ट मोतियाबिंद तो अब समझ लीजिए आप आधी एक घंटे में भी कई बार लोग डॉक्टर्स घर पे भेज देते हैं, आप घर चले जाइए, और बहुत लंबे समय तक दवाइयों की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है। सर, मोतियाबिंद में हमने अक्सर देखा है कि लोग पंद्रह बीस पच्चीस दिन एक महीने तक कुछ ड्रॉप्स बहुत सारी डालनी पड़ती है, तो ये ये क्या काम करती है और इसके क्या महत्व है इन ड्रॉप्स का?
जी जी। आ, ये पोस्ट ऑपरेटिव, जैसे कि हमारा कोई भी ऑपरेशन होता है उसके बाद एक पोस्ट ऑपरेटिव केयर रहती है। तो जो मोतियाबिंद ऑपरेशन के बाद हम प्रमुखतः तीन प्रकार की ड्रॉप्स देते हैं। एक होती है एंटीबायोटिक, उनका पर्पज़ होता है कि आँख में इन्फेक्शन ना हो। दूसरी जो ड्रॉप्स मेजर होती है वो होती है स्टेरॉयड, क्योंकि हम ऑपरेशन करते हैं तो आँख में थोड़ी सूजन आती है, तो स्टेरॉयड ड्रॉप से सूजन, दर्द, तकलीफ़, हीलिंग, ये सब चीज़ें अच्छे से हो जाती हैं। और तीसरी यूजुअली जो हम देते हैं वो लुब्रिकेंट टीयर ड्रॉप्स।
हम्म, हम्म,
तो ये तीन ड्रॉप्स, अब वो भी सर्जन टू सर्जन वेरी करता है, कई लोग पंद्रह दिन के लिए देते हैं, कई एक महीने के लिए, कई दो महीने के लिए।
हम्म, हम्म, बिल्कुल, सभी ड्रॉप्स का महत्व है। और ऐसे में अगर आपने मोतियाबिंद के ऑपरेशन के बाद अगर इसको सही तरीके से नहीं लिया तो फिर आपका मोतियाबिंद बोलते हैं कि ख़राब ऑपरेशन हुआ या इन्फेक्शन हो गया, उसका कहीं ना कहीं कारण अ, हमारी तरफ से गलती हो सकती है। सर, हमने अक्सर देखा है कि जो मोतियाबिंद वाले पेशेंट होते हैं वो डायबिटिक निकलते ही हैं, क्योंकि डायबिटिक तो अब हर पेशेंट, हर दूसरा पेशेंट इस समय डायबिटिक है, हाइपरटेंसिव है।
जी। जी।
तो उन उसमें क्या स्पेशल आप कुछ प्रिकॉशन रखते हैं या फिर आ, उन लोगों में भी आप ऑपरेट करके कुछ मेडिसिन बढ़ा के उसे सेट कर सकते हैं?
हम उन पेशेंट्स को एडवाइस करते हैं कि अपने डायबिटोलॉजिस्ट से कंसल्ट करके अपनी शुगर थोड़ी कंट्रोल में करें। जैसे मेरी पर्सनल प्रेफरेंस रहती है कि फास्टिंग शुगर 150 या 150 से नीचे रहे और खाने के बाद या रैंडम शुगर जो है वो 250 से नीचे रहे।
हम्म, हम्म।
सब डॉक्टर्स की अलग-अलग प्रेफरेंस होती है, बट अगर इस रेंज में शुगर वो मेंटेन कर लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं आती।
बिल्कुल, और हाई जिनकी शुगर है वो इंसुलिन के साथ ऑपरेशन करा सकते हैं?
बिल्कुल करा सकते हैं, टेम्पररीली थोड़ा कंट्रोल कर लें, या हम उन्हें कहते हैं आप इंतज़ार कर लीजिए। ज़्यादातर केसेस में मोतियाबिंद ऑपरेशन कोई इमरजेंसी प्रोसीजर नहीं है, तो हम एक हफ्ता दो हफ्ता जब तक उनकी शुगर कंट्रोल ना हो जाए हम वेट कर सकते हैं।
बिल्कुल, कई बार अक्सर ऐसा होता है कि जब हम ब्लड प्रेशर के पेशेंट है और डायबिटिक के पेशेंट है तो एक डर मन में रहता है, क्योंकि सब लोग बोलते हैं डायबिटिक वालों को ऑपरेशन के बाद तकलीफ़ ज़्यादा होती है। तो ऐसे में हम बहुत सारी चीज़ों को लिंगर और बहुत सारी चीज़ों को समय पे नहीं कराते, उसको काफ़ी लंबे समय बाद कराते हैं और उसका वो उतना फ़ायदा नहीं मिलता है। तो जैसे डॉक्टर मनबीर सर ने बताया कि आप थोड़ा बहुत कंट्रोल करके भी और इंसुलिन लेकर भी ऑपरेट करा लें और आपको उसमें कोई बहुत बड़ा कोई ऑपरेशन नहीं होता, आपको फ़ायदा उसमें मिलेगा, किसी प्रकार की जटिलताएँ भी नहीं आएंगी।
सर, मोतियाबिंद से एक जुड़ा नाम है कांच बिंद।
जी।
लेकिन इसमें देखा गया कि दोनों की जो समाधान है बिल्कुल विपरीत है।
जी।
एक में जीवन भर आपको कुछ ना कुछ दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, उतना आसान भी नहीं होता। तो क्या इसके लक्षण होते हैं और कांच बिंद की इस समय भारत में क्या स्थिति है?
जी, ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। और मोतियाबिंद में तो मरीज़ को धुंधला दिखता है तो वो खुद ही डॉक्टर के पास आ जाता है ऑपरेशन के लिए, लेकिन कांचबिंद एक ऐसी बीमारी है जिसमें शुरुआती काफ़ी समय तक मरीज़ को कोई लक्षण नहीं होता और जब तक हम इसकी जांच या कुछ टेस्ट ना करके देखें इसका बीमारी का पता नहीं लगता। इसमें शुरुआती समय में हमारा जो है पेरिफेरल विजन कम होने लगता है, जैसे हम सामने देखते हैं बट हमें साइड्स का ऊपर नीचे दिखता है, तो ये धीरे धीरे हमारी दृष्टि जो है ये कम होती जाती है। एंड स्टेज में आके हमारा टनल विजन रह जाता है।
हम्म।
तो इसको टेस्ट करके टाइमली डिटेक्ट करना और इसके लिए हमें आई प्रेशर को कम रखने के लिए कुछ मेडिसिन्स आती हैं जो यूजुअली हमें लाइफ लॉन्ग डालते रहना पड़ता है। अगर आई प्रेशर कंट्रोल नहीं रहेगा तो धीरे धीरे हमारी आंख की जो नस है वो सूखती जाएगी और परमानेंटली हमारी रोशनी चली जाएगी।
हम्म। अच्छा, तो ये सर बच्चों में भी होता है क्या कांचबिंद?
जी। रेयर केसेस में बच्चों में भी हो सकता है, इसको कंजेनाइटल या जुवेनाइल ग्लोकोमा बोलते हैं, कम उम्र में भी हो सकता है।
हम्म हम्म। जी, तो शल्य चिकित्सा से क्या इसे पूर्णतः ठीक नहीं किया जा सकता?
कुछ केसेस में सर्जरी अर्ली करने से कंट्रोल बेटर आ जाता है। कुछ मरीज़ हैं जो लाइफ लॉन्ग दवाइयाँ नहीं डाल पाते, या कुछ ऐसे मरीज़ हैं जिनमें मल्टीपल ड्रॉप्स, बहुत सारी ड्रॉप्स डालने के बाद भी उनका आई प्रेशर डाउन नहीं आ रहा, या एडवांस्ड ग्लोकोमा के केसेस, कांचबिंद के केसेस हैं, उनमें हम एडवाइस करते हैं जल्दी सर्जरी करा लें।
हम्म। हम्म।
जैसे बच्चे होते हैं उनमें हम एडवाइस करते हैं जल्दी सर्जरी करा लो, क्योंकि उनके पास एक बहुत लंबी उम्र बची है जिसमें वो ड्रॉप्स शायद नहीं डाल पाएँ।
हम्म। हम्म।
तो उन केसेस में हम ऑपरेशन के द्वारा उनके आँख का प्रेशर को कंट्रोल कर सकते हैं।
हम्म। जी सर, जैसे कि अभी बातचीत हो रही थी कि एडवांसमेंट की, कैटरेक्ट में तो बिल्कुल अलग ही प्रकार की अब चीज़ें हो गई हैं और कैटरेक्ट अब बीमारी ही नहीं बची एक तरह से।
जी। जी। जी।
तो क्या इस प्रकार से कांचबिंद में भी कुछ आने वाले समय में कुछ लग रहा है कि कुछ जीवन भर दवाई नहीं डालनी पड़े, इस तरह की कुछ पद्धति आ जाए, कुछ इस तरह की शल्य चिकित्सा?
अनफॉर्चुनेटली अभी ग्लोकोमा में हमारे पास ऑपरेशन या फिर आई ड्रॉप्स, आई ड्रॉप्स में एडवांसमेंट होती जा रही है।
हम्म।
काफ़ी सारी हमारे पास अब ऑप्शंस अवेलेबल हैं, मल्टीपल आई ड्रॉप्स आती हैं मार्केट में, जिनसे कि बहुत अच्छे से प्रेशर कंट्रोल हो जाता है।
हम्म।
बट इसके अलावा ऐसा कुछ परमानेंट उपचार या जिन लोगों की आंख की नस परमानेंटली सूख चुकी है, जिन लोगों ने अपनी रोशनी खो दी है, अनफॉर्चुनेटली हम उनमें वापस से रोशनी नहीं ला सकते।
हम्म। बिल्कुल। ला इलाज तो इसे नहीं कह सकते हम, क्योंकि एक आई ड्रॉप आपको जीवन भर डालना है, उससे आपकी बीमारी डेफिनेटली रुकी रहेगी और एक समय समय पे आपको जाके आई प्रेशर चेक कराएं तो अगर ये भी इससे भी आपका पूरा काम बढ़िया चलेगा। लेकिन अगर आप आ, इसका भी ध्यान नहीं रखेंगे तो फिर आगे चलकर आपको इसकी परेशानी है, फिर ये रिवर्स नहीं होता है। आ, सर, जैसे कि ग्लूकोमा की बात हुई या मोतियाबिंद की बात हुई, हम देख रहे हैं अक्सर लोग यूथ जो है वो चश्मा पहनना प्रेफर नहीं करता।
जी। जी।
यूजुअली गर्ल्स की अगर हम बात करें, वो चाहती हैं कि चश्मा उतर जाए, और बहुत सारे लोग जो जिनका प्रोफेशन ऐसा होता है जहाँ पर वो चाहते हैं कि स्पेक्स ना पहने, तो इसके लिए भी कुछ ऐसे टेक्निक्स आ गई हैं जो हैं तो पुरानी, लेकिन उसमें भी क्या एडवांसमेंट हुआ, उसके अच्छे रिजल्ट हैं, तो वो क्या है उसके बारे में थोड़ा विस्तृत रूप से सर बताएं।
जी। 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 जी, तो चश्मा हटाने के लिए जो मुख्यतः दो तरीके से सर्जरी होती है। एक जो कॉर्निया बेस्ड सर्जरी है, यानी कि आँख की जो हमारी पुतली है उसमें लेज़र करके हम चश्मे का नंबर हटा देते हैं। जिन मरीज़ों की आँख की पुतली पहले से पतली है, उसकी थिकनेस कम है या उनके चश्मे का नंबर माइनस आठ नौ से ज़्यादा है, उनमें हम ये लैसिक लेज़र नहीं कर सकते।
हम्म।
तो उन पेशेंट्स के लिए हम उनकी आँख में एक लेंस लगा देते हैं जिसे कहते हैं आईसीएल या फेकिक लेंस।
हम्म।
ये नेचुरल जो उनकी आई में लेंस है उसके ऊपर रखने वाला एक स्पेशल लेंस होता है। लैसिक में भी बहुत एडवांसमेंट जैसा आपने बताया आती जा रही हैं और अब भोपाल में आपके दर्शकों को मैं बताना चाहूँगा, ये मुझे खुशी है कि अब भोपाल से बाहर जाने की आपको ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भोपाल में ही हमारे सेंटर में एक ऐसी मशीन है जिसमें कि हम टचलेस, ब्लेडलेस और फ्लैपलेस सर्जरी कर रहे हैं, जिसे कहते हैं ट्रांस पीआरके।
हम्म।
ये लैसिक से काफ़ी ज़्यादा सेफ़ है और जो भी मरीज़ों के मन में कुछ डाउट या डर रहता था कि इसके कुछ कॉम्प्लिकेशन लैसिक के हो जाएंगे, तो ट्रांस पीआरके से सेफ्टी मार्जिन बहुत बढ़ गई है।
हम्म। हम्म। जी, तो सर इसमें एक एज भी कुछ इम्पोर्टेंट है कि इस एज के बाद कराना है, क्या अ, कोई भी उम्र दराज लोग भी इसे करा सकते हैं?
जी, तो मिनिमम एज 18 होनी चाहिए, 18 साल से ऊपर अगर आपकी उम्र हो।
ए, अच्छा।
उसके अलावा मेन जो चीज़ इसमें देखनी होती है कि मरीज़ का जो चश्मे का नंबर है वो स्टेबल रहना चाहिए।
हम्म।
अगर पेशेंट का नंबर पिछले 1-2 साल से स्टेबल है तो वो ये सर्जरी कर सकते हैं।
सक्सेसफुल है।
बाकी एज की कोई लिमिट नहीं है, कई हमारे पास 40 से ऊपर के उम्र के भी लोग आते हैं जो अपने चश्मे का नंबर हटवाना चाहते हैं, तो हमने 40 से ऊपर के एज में भी किए हैं।
हम्म। जी, तो सर ऑपरेशन के बाद कुछ केयर करनी पड़ती है?
जी। जी, इसमें रिकवरी टाइम 1 से 2 हफ्ते रहता है और जैसा कैटरेक्ट सर्जरी के बाद ड्रॉप्स डालनी रहती हैं 1-2 महीने तक, इसमें भी आई ड्रॉप्स डालनी रहती हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत ही आसानी से और सहज तरीके से ऑपरेशंस हो रहे हैं और चश्मा भी उतरने के ऑपरेशन के लेके हमारे मन में बहुत भ्रांतियाँ आज भी हैं और इसमें बहुत बदलाव आ गया है। कोई अक्सर हम देख रहे हैं कि जो लोग ये ऑपरेशन कराते हैं वो बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं और रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। और डॉक्टर मनवीर सर ने बताया है कि बहुत ऐसी मशीन है जो उनके सेटअप में भी वो मशीन आई है जिसमें किसी प्रकार की कोई भी चीरा भी नहीं लगता। तो वाकई इन चीज़ों का, इस तकनीक का हमें फ़ायदा उठाना है, तभी तो भारत आगे बढ़ेगा। और इसमें चश्मा उतारने की जो ऑपरेशंस हैं वो तकरीबन अब सब जगह उपलब्ध हैं और भोपाल में भी इसकी अवेलेबिलिटी है। सर, ये इस तरह के जो ऑपरेशंस होने के बाद जब यूथ होता है वो चश्मा उतार देता है तो लॉन्ग टर्म वो ऐसा माना जाता है कि इसका फ़ायदा बना रहेगा।
जी।
लेकिन कुछ हमने देखा है कि कुछ लोग बोलते हैं कि इसके कॉम्प्लिकेशन एक समय बाद हमें मोतियाबिंद जल्दी आ जाएगा। ऐसा लोगों में भ्रांति है कि अगर हम चश्मे नंबर उतारने का ऑपरेशन करते हैं किसी नंबर तो हमारे मोतियाबिंद उम्र के पहले आ जाएगा।
जी।
क्या इसमें कोई सच्चाई है सर?
अगर हम लैसिक लेज़र या कॉर्निया वाली सर्जरी की बात करें, ट्रांस पीआर के लैसिक जो कॉर्निया को लेज़र से हम रीशेप कर रहे हैं, उसमें कैटरेक्ट नहीं बढ़ेगा। लेकिन हाँ, अगर हम आईसीएल सर्जरी जिनका बहुत हाई माइनस नंबर है, जो लेंस इम्प्लांट वाली सर्जरी है, उसमें बिल्कुल सही कहा आपने, कैटरेक्ट जल्दी होने का रिस्क रहता है।
हम्म। वो तो आप पेशेंट को उस चीज़ का कंसेंट भी लेते होंगे और उसको सब सारी सारी चीज़ें बताते होंगे।
जी। जी, सर्जरी है तो थोड़ा रिस्क तो अब लेना पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल। एक कॉलर जुड़े हैं, आकांक्षा जी हैं रायपुर से। आकांक्षा, स्वागत है कार्यक्रम में, अपना प्रश्न पूछ लो आप।
सर आपको और डॉक्टर साहब दोनों को नमस्ते।
जी।
जी नमस्कार।
सर हमें ये पूछना है अपनी दीदी के बारे में। उनकी उम्र अभी थर्टी नाइन साल है सर। सर उनको पिछले चार पाँच साल से पास की नज़र का चश्मा आ गया है। सर उनकी यानी पास की नज़र कमज़ोर है।
जी।
ये राइट वाला जो नियर विजन है उनका ये टू पॉइंट सेवन फाइव है और लेफ़्ट का वन है और जो डिस्टेंस विजन है राइट का वो फोर है और लेफ़्ट का टू पॉइंट टू फाइव है। सर ये माइनस में है सारे फिगर मेरे ख्याल से।
जी।
तो सर उनको इस वाले नंबर से भी अभी कुछ नहीं दिख रहा है। सर हर थोड़े दिन में उनका ये जो अभी सामने की जो नज़र का ये नंबर है ये बदलते रहता है।
जी।
तो सर ये कितने दिन में स्टेबल होता है और अच्छी करने के लिए, पास की नज़र अच्छी करने के लिए कौन से उपाय किए जा सकते हैं?
जी।
जी, आकांक्षा जी, आपने जैसा जो जितना मुझे समझ आया, शायद उनकी एक आंख कमज़ोर है, उसमें ज़्यादा नंबर है, प्लस
हाँ, एक 2.75 एक माइनस एक में वन है, प्लस टू पॉइंट सेवन फाइव और प्लस वन।
अच्छा हाँ, प्लस, तो प्लस के नंबर में भी लैसिक कर सकते हैं, लेकिन जो आपने बताया कि उनको नियर विजन में प्रॉब्लम है, तो प्रेसबायोपिया इस कंडीशन को बोलते हैं। यूजुअली आमतौर पे क्या होता है, जब हमारी उम्र 40 के पास पहुंचने लगती है तो हमारी आंख के जो मसल्स हैं वो थोड़े वीक होने लगते हैं और हमें पास का देखने के लिए प्लस का चश्मा लगाना पड़ता है।
हम्म।
इसके लिए मैं पर्सनली किसी प्रकार की सर्जरी एडवाइस नहीं करता, क्योंकि ये जो नंबर है ये उम्र के साथ बढ़ेगा। तो अगर हम कुछ लेज़र करके इसको अभी करेक्ट कर भी दें, लेकिन 2-4 साल में फिर ये नंबर और बढ़ के आ जाएगा।
हम्म।
तो आप वहाँ रायपुर में अच्छे ऑफ्थल्मोलॉजिस्ट, आई सर्जन अवेलेबल होंगे, आप एक बार ज़रूर उनसे कंसल्ट करिए। जो दूर का उनका माइनस टू पॉइंट फाइव ऐसा कुछ नंबर है, वो ज़रूर हम ट्रीट कर सकते हैं। और रीडिंग का तो 40 के आसपास सबको नंबर लगता ही है, उसमें एडवाइजेबल नहीं रहता मेरी ओपिनियन में।
जी। जी।
हालांकि कई डॉक्टर उसमें भी करते हैं लेज़र।
जी सर, जैसे इस, इस केस में अगर हम आकांक्षा की सिस्टर की बात कर लें तो बहुत सारे फ्लक्चुएशन से, मतलब राइट में अलग है, लेफ्ट में अलग है, माइनस करके प्लस, तो ये ये यूजुअली देखने में आता है कि ये केसेस रेयर होते हैं, क्योंकि इसमें वाकई डिफ़िकल्टी होती है, बार बार आपको आंखों में नंबर किसी में कम ज़्यादा हो तो लोग चश्मे भी इस पर पहनने में भी परेशानी होती है।
जी। जी। जी।
तो इसको ये कोई ये पर्टिकुलर कोई डेवलपमेंटल डिफेक्ट रहता है या क्या रहता है?
नहीं, काफ़ी केसेस आते हैं जिनमें एक आंख में ज़्यादा नंबर है, एक आंख में कम नंबर है, ऐसा नहीं है कि रेयर है।
अच्छा।
और यंग एज में माइनस नंबर या मायोपिया दूर का विज़न कमज़ोर है और साथ में जब हमारी एज 40 क्रॉस करती है तो पास का प्लस का नंबर आता है। तो आपने आमतौर पे देखा होगा लोग बायफोकल या प्रोग्रेसिव चश्मा पहनते हैं, जिसमें कांच में ऊपर के हिस्से में दूर का नंबर रहता है जो कि माइनस या प्लस दोनों हो सकता है, और नीचे के हिस्से में पास का प्लस नंबर होता है।
हम्म। हम्म। नीचे। हम्म, जी जी। सर, अक्सर जैसे आकांक्षा ने बोला कि चश्मा सेट होने में कितना टाइम लगता है, तो यूजुअली हमने देखा है कि जब हम आ, कोई नंबर वाला चश्मा पहनना शुरू करते हैं तो बहुत समय तक तो व्यक्ति यही बोलता है कि मेरे को तो पहले ही अच्छा दिख रहा था।
जी। जी।
तो ये कहाँ तक उस चक्कर में बहुत सारे लोग चश्मा पहनते भी नहीं और फिर काफ़ी नंबर बढ़ा भी लेते हैं। तो ये कितना समय लगता है एक अपनी आइज़ को उसको एडजस्ट करने में चश्मे को?
देखिए, अगर थोड़ा बहुत नंबर है minus point two five, point five या plus point two five, point five और पेशेंट को इतने ज़्यादा कुछ सिम्टम या तकलीफ़ नहीं है, तो मैं भी उनको कह देता हूँ कि आप चश्मा नहीं भी लगाएंगे, अगर आपको कुछ स्ट्रेन नहीं लग रहा, दूर का देखने में धुंधलापन नहीं लग रहा, तो आप अवॉइड भी कर सकते हैं। लेकिन अगर पेशेंट को ज़्यादा नंबर है, उसकी विज़न कमज़ोर है, तो ऑफकोर्स फिर पेशेंट को एडजस्ट धीरे-धीरे करना ही पड़ेगा। और मोस्टली दिक्कत नहीं आती अगर एक ही पावर है, जैसे दूर का ही नंबर है अगर माइनस या प्लस, तो दिक्कत नहीं आती। जहाँ प्रॉब्लम आती है एडजस्ट करने में वो होती है बायफोकल या प्रोग्रेसिव, जो ये 40 के बाद वाले जो एज ग्रुप के मरीज़ हैं जिनमें चश्मे में दोनों पावर रहते हैं, ऊपर का नंबर नीचे का, उनको कई बार ज़रूर काफ़ी समय तक दिक्कत आती है और वो बड़ा परेशान होते हैं कि हम एडजस्ट नहीं कर पा रहे।
हम्म। हम्म। कुछ थोड़ा समय तो देना पड़ता है नेचुरल आई को एक आर्टिफिशियल सोर्स के साथ एडजस्ट होने में।
जी। जी।
बिल्कुल, अगर हमने काफ़ी समय से चश्मा कभी नहीं पहना जीवन में और हमें एक चश्मा पहनने की आदत लगानी तो उसमें समय लगता है, एक दो महीना आपको देना पड़ेंगे। थोड़े समय के लिए आप पहने फिर उतार दें, फिर पहने, ऐसे एक आध घंटे का रेस्ट लें, वो धीरे धीरे करके वो चश्मा आपके साथ एडजस्ट होगा, तो उसको ज़रूर आप लगाएं। सर, जैसे कि आप चश्मा नहीं पहने, मैं पहना हूँ, मैं भी चाहता हूँ कि मैं नहीं पहनूँ, तो उसके लिए कुछ बचाव क्या कर सकते हैं कि हमें चश्मा लगे ही नहीं, हमारी आंखें स्वस्थ रहें और जीवन में जितने भी रंग हैं हम उसे देख पाएँ।
जी। नहीं, चश्मे का नंबर कोई बीमारी नहीं है। हमारे पास काफ़ी बार परेशान होके पेरेंट्स आते हैं कि अभी तो हमारा बच्चा इतना छोटा है, इसे अभी से इतना ज़्यादा नंबर लग गया।
हम्म।
तो ये एक पार्ट ऑफ डेवलपमेंट है। अगर किसी की आई की जो ग्रोथ है वो उस हिसाब से हो रही है तो उसे चश्मे का नंबर लग जाएगा।
हम्म।
इससे बहुत घबराएं या परेशान ना हो।
और चश्मे के साथ भी विज़न अगर आपका बढ़िया है तो इससे, और अगर आप चश्मे से निजात पाना पा चाहते हैं तो इसके भी हमारे पास अब बहुत अच्छे ऑप्शन हैं, जैसा हमने बताया लैसिक सर्जरी है, ट्रांस पी आर के।
हम्म।
अभी आजकल मार्केट में एक नया टर्म चल रहा है कॉन्टूरा विजन या सिल्क सर्जरी।
हम्म।
तो बहुत सारे ऑप्शंस हैं हमारे पास और जिनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे हैं, बहुत सेफ़ हैं।
जी। अ, सर एक बड़ी सी एक भ्रांति है, वो भ्रांति है कि नहीं वो आप ही बता पाएंगे।
जी।
अ, गुलाब जल, लोग गुलाब जल को ऐसे रूटीन में यूज़ करते हैं, मार्केट्स में अलग-अलग नाम से गुलाब जल मिलते हैं, तो वाकई वो फ़ायदेमंद है एक आम व्यक्ति को?
जी।
आप लोग क्या सजेस्ट करते हैं, उसमें करना चाहिए?
जी, अ, मैं तो हमेशा मना ही करता हूँ, कोई भी इस प्रकार की मैं सपोर्ट नहीं करता इस टाइप की गुलाब जल, या कई लोग घी डाल लेते हैं, कई लोग गौमूत्र डाल लेते हैं, शहद डाल लेते हैं।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो मैं पर्सनली इस टाइप की चीज़ें अवॉइड करना चाहता हूँ क्योंकि इससे इन्फेक्शन होने का ख़तरा रहता है। ये चीज़ में कुछ अगर संक्रमित हो जाए, बैक्टीरिया या फंगस आ जाए तो आपकी आँख में बहुत सीवियर इन्फेक्शन हो जाता है। तो अगर आपको कुछ ड्रॉप्स डालने हैं तो आप वो टीयर ड्रॉप्स या लुब्रिकेंट जो हैं वो आप इजीली यूज़ कर सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल बचना चाहिए इन सब भ्रांतियों से कि आँखों की रोशनी बढ़ जाएगी अगर हम उसमें गुलाब जल डालेंगे या फिर आँखों को बहुत सुकून मिलेगा, उसको रेस्ट मिलता है। और ये वाकई भ्रांति है। और जैसा डॉक्टर मनवीर सर ने बताया कि लोग, अ, और भी चीज़ें डालते हैं, घी डाल लेते हैं और शहद डालते हैं, तो ये वाकई चिंता का विषय है। इसमें आँखों में इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा हैं, कोई फ़ायदा तो बिल्कुल नहीं मिलेगा, ये तो डॉक्टर मनबीर सर ने बताया। तो आप इन सब से बचें, ये भ्रांतियाँ हैं। अ, सर, अ, बच्चों में हमने अक्सर देखा है कि छोटे बच्चे जो होते हैं उनको जब चश्मा लगता है तब तो उनका नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका होता है।
जी। जी।
तो ऐसे क्या लक्षण हैं जो पेरेंट्स हैं जो इस समय हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं उन्हें ध्यान रखना है कि अगर बच्चे में ये लक्षण आ रहे हैं तो आप एक बार जाके, अ, संपर्क करें? क्योंकि मैंने अपनी क्लिनिक पे भी देखा है कि 8-10 साल का बच्चा होगा, उसके बाद जब हमने उससे प्रश्न किए या वो बहुत पलक झपका रहा था तो मैंने बोला एक बार आई टेस्ट कराइए, तो जाके देखा तो उनका 2.5-3 नंबर निकला।
जी। जी।
तो क्या इसके और कोई भी संकेतिक ऐसे कुछ लक्षण होते हैं?
तो एक कॉमन जो लक्षण होगा वो बच्चा टीवी पास जाके देखेगा या कहीं वो कोई चीज़ देख रहा होगा तो आंख अपनी ऐसी छोटी करके फोकस बनाने की कोशिश करेगा। तो आंख छोटी कर रहा है, बार बार पलकें झपका रहा है या कोई चीज़ पास जाके देख रहा है। अगर क्लास से उसकी टीचर कंप्लेन कर रही है ये ठीक से नोट्स अपने लिख के नहीं ला रहा, तो आपको ये ना लगे कि बच्चा शैतान है, उसका पढ़ाई में इंटरेस्ट नहीं है।
हम्म।
आप ज़रूर उसका आई चेकअप कराइए क्योंकि वो बेचारे को धुंधला दिखने की वजह से भी क्लास में दिक्कत आ रही हो। तो इसलिए एडवाइस ये रहती है कि जब बच्चा स्कूल जाना शुरू करे, जब उसकी उम्र चार पाँच साल हो, वो क्लास वन में आए, तो उसका ज़रूर से चश्मे का नंबर और विजन टेस्ट होना चाहिए।
हम्म, हम्म।
सब स्कूलों में ये मैंडेटरी होना चाहिए।
हाँ, इसको लेके लोग उतने अवेयर नहीं है जितना बाकी चीज़ें ज़रूर चेक कराते हैं, लेकिन आंखों को टेस्ट उनको उनके मन में एक डर भी रहता है सर कि ऐसा नहीं चश्मा निकल जाए।
जी। जी।
तो उन ऐसे पेरेंट्स को आप कैसे कन्विंस करते हैं?
हम पेरेंट्स को यही समझाते हैं कि परेशान ना हो, ये एक बच्चे की आई की ग्रोथ का अब पार्ट है, उसको चश्मे का नंबर लग गया। काफ़ी हद तक जेनेटिक भी रहता है, तो अगर पेरेंट्स में मोटा चश्मा है माता पिता को, तो उनके आगे बच्चों में मोटा चश्मा आने का रिस्क ज़्यादा रहेगा। तो अगर कोई पेरेंट्स देख रहे हैं, उनको है आँख में माइनस नंबर ज़्यादा, तो उनके बच्चों का आई चेकअप ज़रूर कराएं।
बिल्कुल, डॉक्टर मनबीर सर आप यहाँ आए, वो इतने अल्प समय में, इतने कम समय में आपने बहुत अच्छी अच्छी टिप्स दी है।
जी।
हमारे दर्शकों को बिल्कुल हमें लगता है कि विश्वास है कि उन्हें फ़ायदा मिलेगा। आप हमारे स्टूडियो में आए, इसके लिए धन्यवाद। Thank you sir.
Thank you, thank you, thank you.
तो दर्शकों देखा आपने कि डॉक्टर मनबीर सर ने जो बहुत टिप्स दिए हैं, छोटी-छोटी टिप्स दिए हैं, चाहे वो आ, उसमें लुब्रिकेंट आप यूज़ करें, अगर आप स्क्रीन टाइम आपका बहुत ज़्यादा है उससे आपकी एफिशिएंसी बढ़ेगी। अगर आपको लग रहा है कि आप चश्मा उतारना चाहते हैं तो आपकी उम्र अठारह अठारह साल से ज़्यादा है तो आप बहुत अच्छी टेक्निक पे आ सकते हैं। लेसिस टेक्निक एक आई है जिसमें हंड्रेड परसेंट रिजल्ट हैं और जीवन भर आपको चश्मे की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और उसका कोई भी किसी तरीके कोई मेंटेनेंस थेरेपी भी नहीं है। इसी तरह मोतियाबिंद में भी समय बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपने सही समय में मोतियाबिंद का ऑपरेशन करा लिया, अब वो समय नहीं है कि आप उसमें एक एक साल तक पकने का इंतज़ार कर रहे हैं मोतियाबिंद का, अब आप तुरंत जाके मोतियाबिंद का ऑपरेशन कराएं और उसके रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे हैं। कांच बिंद एक बहुत बड़ी समस्या बन रही है, जो अंधत्व, अगर हम अंधत्व की बात करें भारत में तो कांच बिंद एक महत्वपूर्ण बीमारी है, उसके लिए आप ज़रूर आई ड्रॉप लगातार डालें और इन सब बातों को आप ध्यान रखें, अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाएं। अगले अंक में जल्दी आपसे मुलाकात होगी, एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए मुझे दें इजाज़त, नमस्कार।